तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक और बढ़िया ही होंगे। और मेरे हाथ में है ये 2019 का 2019 का एक रुपये का जो छोटा वाला सिक्का आता है वो सिक्का। यहाँ पर आप देख सकते हैं IG mint Hyderabad Hyderabad mint का सिक्का है। Coin है वन रुपी, पीसेस है हंड्रेड, वैल्यू है हंड्रेड रुपीज़, रुपीज़ में हंड्रेड। और डेट देखिए सिक्सटीन में सिक्सटीन में टू थाउजेंड नाइनटीन। तो अगर आपने अभी तक आ, किसी भी समय में पैकेट नहीं देखा है, coin का पैकेट कैसा होता है, तो दोस्तों ऐसा होता है। हंड्रेड coin रहता है, कोई भी सिक्का हो, एक रुपये हो, दो रुपये हो, पाँच रुपये हो, दस रुपये हो, हंड्रेड सिक्का होता है। और यहाँ पर लिखा होता है कि वो जो पैकेट है वो किस मिंट का है। जैसे यहाँ पर आप देखिए Hyderabad Mint का, अगर ये बॉम्बे मिंट का या फिर Mumbai Mint का होता तो यहाँ पर मुंबई लिखा होता, अगर ये Noida Mint का होता तो नोएडा, अगर Kolkata Mint का होता तो यहाँ पर Kolkata Mint आपको देखने को मिलता। अब ये जो सिक्का है 2019 का Hyderabad Mint, इसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था, अगर आपने नहीं देखा है तो आप ज़रूर देख लेना, मैं जो कमेंट बॉक्स है कमेंट बॉक्स में लिंक दे दूंगा। अब ये जो पैकेट है ये मैंने परचेस नहीं किए हैं, मेरे एक सब्सक्राइबर दोस्त हैं दिनेश जी, तो दिनेश जी ने मुझे ये पैकेट गिफ्ट किए हैं। अब दोस्तों वीडियो जो मैंने बनाया था उसमें मैंने कहा था कि 2019 के ये जो एक रुपये का सिक्का है ये चारों ही मिंट से इशू हुआ था, कोलकाता, बॉम्बे, Hyderabad और नोएडा। तो ये तो नोएडा है। और मैंने ये भी कहा था कि अगर हो सके तो 2019 के ये स्मॉल वन rupee coin चारों ही मिंट एक एक पैकेट आप कलेक्ट करके रखिए। जो भी सब्सक्राइबर, जो भी व्यूअर्स देखे हैं उस वीडियो को, उन्हें ये मालूम होगा, याद आ रहा है शायद। अभी जो प्राइस है, जो जो कुछ दिन पहले जो प्राइस था वो था वन थाउजेंड से वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ के बीच में, एक हज़ार से डेढ़ हज़ार के बीच में ऐसे एक एक पैकेट मिल रहा था। लेकिन अभी थोड़ा सा नीचे आया है पैकेट का कीमत, छः सौ सात सौ में मिल रहा है। तो फेसबुक से आप बाई कर सकते हैं। कुछ जो सेलर्स हैं वो ऐसे स्मॉल वन रुपी के जो 2019 का सिक्का है वो सेल कर रहे हैं। आप इस सिक्के में खास क्या है, खास मैंने मैं आपको फिर से एक बार बता देता हूँ। देखिए 2019 का ये जो एक रुपये का स्मॉल सिक्का है और इस डिज़ाइन में मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ ताकि आपको ये डिज़ाइन दिखे। और इस सिक्के को तो आप देखे होंगे, आम चलन में मिल जाता है। तो इस डिज़ाइन, ये जो फ्लावर डिज़ाइन है, इस फ्लावर डिज़ाइन में लास्ट इशू सिक्का है 2019। अब 2019 के बाद ये सिक्का इशू नहीं किया गया है। सीधा जो एक रुपये का सिक्का छापा गया है, मिंट किया गया है, वो है 2023 में ए के एम वाला सिक्का दोस्तों। तो ए के एम वाला अभी तो सिर्फ Hyderabad Mint से निकला है, लेकिन ह्यूज क्वांटिटी में निकला है, लगभग 28-30 करोड़ में निकला है, बाद में शायद और भी निकल सकता है। तो ए के एम वाला जो वन रुपी का सिक्का है वो उतना मेरे ख्याल से फ़ायदेमंद नहीं है। लेकिन ये जो 2019 का है Hyderabad Mint का, या फिर नोएडा कोलकाता या फिर बॉम्बे का मुंबई का, आप एक एक पैकेट ज़रूर रखिए इन, लेकिन इन्वेस्ट की तौर पे, और थोड़ा सा लॉन्ग टाइम सोच के रखिए। आज आप खरीदेंगे और कल ही आपको एक एक coin 100 रुपये में बिकते हुए दिखेंगे, ऐसा दोस्तों मत सोचिए। लगभग 2-3 साल तक आप होल्ड कीजिए एक एक पैकेट, तो उसके बाद शायद आपको एक एक सिक्का 100 रुपये में आपको देखने को मिल जाएगा, एक एक सिक्का दोस्तों। तो ऐसा हो सकता है। तो थोड़ा सा लॉन्ग जो इन्वेस्ट है इसके तौर पे आप सोचिए। आज के इस वीडियो में मैं आपको रिकमेंड करूंगा ये वीडियो, ये जो साइड स्क्रीन में आप देख रहे हैं, इस वीडियो को अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए। इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। इस वीडियो का जो लिंक है वो आज की इस वीडियो के कमेंट बॉक्स जो है कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। सबसे पहला जो कमेंट होगा वो मेरा कमेंट होगा, numispage चैनल का कमेंट होगा। इस वीडियो का लिंक मैं पिन कर दूंगा, उस लिंक पे ब्लू कलर में इस वीडियो का लिंक होगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप इस वीडियो को डायरेक्ट देख सकते हैं। कहीं पर आपको सर्च करने की या फिर ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। आज एक और 1 rupee coin के बारे में मैं आपको बताऊंगा। अब ये पैकेट तो मैंने आपको बता दिया है, लेकिन एक और जो 1 रुपये का सिक्का है जिसे आप अगर आज से भी कलेक्ट करना शुरू करते हैं, परचेज भी अगर करना पड़े, प्राइस थोड़ा सा कम है, सिंगल मिंट सिक्का है, लेकिन फ्यूचर में वैल्यूएबल हो सकता है और बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल हो सकता है। मैं फिर से कह रहा हूँ, सिंगल मिंट सिक्का है जिसके बारे में थोड़ी देर बाद मैं आपको बताऊंगा, आप ज़रूर कलेक्ट करना। बाकी डिटेल्स मैं आपको बताता हूँ। मैं हूँ दीप और आप देख रहे हैं आपका अपना सबसे पसंदीदा न्यूमिस्मेटिक चैनल numispage। 2003 में जनरल सर्कुलेशन में इशू हुआ 1 रुपए के इस सिक्के का थीम है वीर Durga Das. और जैसे कि मैंने कहा ये एक सिंगल मिंट सिक्का है, लेकिन इस सिक्के का जो प्रूफ और यूएनसी सेट है वो Mumbai Mint से इशू किया गया था। प्रूफ और यूएनसी सेट में भी वीर Durga Das के इस 1 रुपये के सिक्के का एक और सिक्का आपको देखने को मिलेगा। उसमें जो मिंट मार्क है वो बॉम्बे का मिंट मार्क है, लेकिन बॉम्बे मिंट से ये जनरल सर्कुलेशन में आम चलन में जारी नहीं किया गया था। आम चलन में जारी किया गया था सिर्फ Hyderabad Mint से। Hyderabad Mint का जो मिंट मार्क है, अगर आप सिक्के के बारे में जानते हैं तो आप जानते हैं कि Hyderabad Mint का मिंट मार्क है स्टार मिंट मार्क। यहाँ पर आप देख सकते हैं 2003 जो मिंट ईयर है, मिंट ईयर के नीचे देखिए Hyderabad Mint का star mint mark. Bombay Mint के सिक्के में यहाँ पर आपको एक डायमंड मिंट मार्क देखने को मिलेगा। अब इस सिक्के के बारे में मैंने पहले ही वीडियो बनाया था, लेकिन उस समय प्राइस कुछ अलग था, 50 रुपीज़ के 70 रुपीज़ के आसपास था यूएनसी कंडीशन में, बहुत पहले का वीडियो है। लेकिन आज इस सिक्के का कीमत 200 रुपीज़ के आसपास यूएनसी कंडीशन में। जैसे कि मैंने कहा कि सिंगल मिंट, मैं फिर से कह रहा हूँ सिंगल मिंट सिक्का है, कीमत धीरे धीरे बढ़ रहा है। कुछ सिक्के में ऐसा होता है कि कीमत जो होता है कुछ दिनों तक 100 रुपये 200 रुपये में रहता है, फिर एक झटके में 500, 1000, 1500 में चला जाता है।
मार्केट का जो स्ट्रेटजी है। लेकिन ये जो सिक्का है 10-20 रुपये करके धीरे धीरे हर सिक्स मंथ एट मंथ में इसका कीमत बढ़ रहा है। और एक साल पहले फिफ्टी रुपीज़ सेवेंटी रुपीज़ था, लेकिन आज है टू हंड्रेड रुपीज़ के आसपास यूएनसी कंडीशन में फेसबुक में ही बिक रहा है। तो दोस्तों कहने का मतलब मेरा यही है, इसके जो रिवर्स साइड है और ओवर साइड है इसके बारे में मैं नहीं बता रहा हूँ, जो मेन मुद्दा है वो मैं आपको बता रहा हूँ। मतलब दोस्तों यही है कि ये सिक्का अगर आपने अभी तक कलेक्ट नहीं किए हैं तो दोस्तों आप ज़रूर कलेक्ट कीजिए, और एक नहीं हो सके तो 10 या 20 coin कलेक्ट कीजिए। फेसबुक से आप खरीदिए, वहाँ से आप 10-20 coin आप परचेस करके रखिए। पैकेट अगर ख़रीदने जाएंगे तो बहुत हाई प्राइस हो जाएगा। अगर आपके पास पैसे हैं, आपका पॉकेट सपोर्ट करते हैं तो आप पैकेट भी खरीद सकते हैं। लगभग 20-30 हज़ार के आसपास आएगा एक पैकेट, ये वीर दुर्गादास जी के। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है तो आप 10-20 coin धीरे-धीरे आप कलेक्ट कर सकते हैं हर महीने। मान लीजिए इस महीने आपने 5 coin लिया है तो नेक्स्ट महीने 5 coin लिया है, ऐसे आप कर सकते हैं। इन्वेस्ट की तौर पर देखें इस सिक्के का फ्यूचर बहुत ही अच्छा है। फिर से कह रहा हूँ, स्टील का सिक्का है, सिंगल मिंट सिक्का है, जनरल सर्कुलेशन में इशू किया गया है, लेकिन जनरल सर्कुलेशन में मिलना बहुत ही मुश्किल है। और अगर आपको मिलता भी है वो घिसा पीटा होगा दोस्तों, वो यूएनसी कंडीशन में नहीं होगा। और मैं अपने हर वीडियो में मैं कहता हूँ कि coin का जो वैल्यू होता है वो प्राइस होता है, वो मिंट कौन सा ये भी देखा जाता है, कितना मिंटिंग हुआ है ये भी देखा जाता है, लेकिन उसके साथ ये भी देखा जाता है कि coin का कंडीशन कैसा है। यूएनसी कंडीशन में कोई भी coin हो उसका प्राइस नॉर्मल कंडीशन से हमेशा ही 100-200 रुपये ज़्यादा रहता है coin के वैल्यू के हिसाब से। तो ये सिक्का ज़रूर कलेक्ट कीजिए। मैं बार-बार बोल रहा हूँ दोस्तों, कुछ जो व्यूअर्स है वो कहते हैं आप एक ही बात बार-बार कहते हैं, तो दोस्तों ये दोस्तों थोड़ा सा बताना पड़ता है, तो कलेक्ट ज़रूर कीजिए। अगर आपने अभी तक कलेक्ट नहीं किए हैं, फेसबुक में सर्च कीजिए 1 रुपी वीर दुर्गादास, बहुत सारे ग्रुप आ जाएंगे, बहुत सारे सेलर का प्रोफाइल आपको दिखेगा। वहाँ पर आप उस सेलर के बारे में थोड़ा सा इंक्वायरी कीजिए, थोड़ा सा उस सेलर का रेफरेंस लीजिए, उसके बाद आप सिक्के फेसबुक से खरीद सकते हैं। यही सिक्का वीर दुर्गादास का थोड़ा सा इंपॉर्टेंट जो बात मैं आपको कहने जा रहा हूँ, यही वीर दुर्गादास वाला सिक्का अगर आप कोई भी अदर्स वेबसाइट से अगर ख़रीदने जाएंगे तो आपको लगभग 400 से 500 रुपये आज की डेट में देना पड़ेगा। हाँ दोस्तों, आज की डेट में आप गूगल में सर्च कर सकते हैं 1 रुपी वीर दुर्गादास, बहुत सारे वेबसाइट आपको दिखेंगे, वहाँ पर आपको सीधा प्राइस मेंशन किया हुआ देखने को मिलेगा, 400 से 500, या तो एकदम अगर नीचे है तो 300 रुपीज़, 300 रुपये। लेकिन फेसबुक में कम कीमत में सिक्का बिकता है कलेक्शन के लिए। बहुत सारे collectors हैं, बहुत सारे सेलर हैं जो बल्क में ऐसे सिक्के सेल करते हैं। वो अपना इन्वेस्ट करते हैं, इन्वेस्ट करने के बाद वो अपना जो सेल है वो आप coin का जो सेल है वो फेसबुक में करते हैं। अब दोस्तों मान लीजिए पहले पचास रुपये करके कोई भी अगर जो सेलर है वो अपना पैसे इन्वेस्ट करे हैं और इस सिक्के को परचेज़ किए हैं एक एक पीस पचास रुपये करके, तो आप वो दो सौ रुपये सेल, दो सौ रुपये में सेल कर रहे हैं। अगर जान पहचान का डीलर आपको मिल जाए तो आपको ये एक सौ, डेढ़ सौ, एक सौ में तो नहीं मिलेगा, डेढ़ सौ या फिर, उम, एक सौ अस्सी में ऐसे कीमत में मिल जाएगा। तो लगभग जो एवरेज है वो है टू हंड्रेड रुपीज़। और दोस्तों एक और बात जो मैं आपसे कहना चाहता हूँ, अगर आप सेल करना चाहते हैं, आपके पास अगर कोई भी कीमती सिक्का है, ध्यान रखिए कीमती और स्कैच सिक्का, रेयर और स्कैच सिक्का अगर है तो फिर आप सेल कर सकते हैं फेसबुक में। अगर आपके पास नॉर्मल सिक्का है वो भी आप सेल कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों फ़ायदा नहीं है, क्योंकि दोस्तों इन्वेस्टर जो है, कलेक्टर्स जो हैं वो नॉर्मल सिक्के में अपना पैसा इन्वेस्ट नहीं करते हैं, उन्हें रिटर्न चाहिए। कलेक्टर्स हो या फिर इन्वेस्टर हो, उन्हें अपना रिटर्न चाहिए, इसीलिए वो नॉर्मल सिक्के नहीं खरीदेंगे। नॉर्मल सिक्का कौन सा है? ज़्यादा पाँच, पाँच रुपये माता वैष्णो देवी वाला coin दोस्तों सर्कुलेशन में आज भी मिल जाता है। किसी किसी को लगता है कि ये सिक्का बहुत ही ज़्यादा कीमती है, पाँच रुपये दस रुपये माता वैष्णो देवी वाला, उनका भी दोस्तों गलती नहीं है। कुछ जो यूट्यूब में वीडियो है उसमें लाखों रुपए बताया जाता है पाँच रुपये माता वैष्णो देवी को सिक्के का, तो उस चक्कर में दोस्तों मत आप पढ़िए। पाँच रुपये दस रुपये माता वैष्णो देवी coin आज भी कॉमन सिक्के हैं, उसका कीमत उतना ज़्यादा नहीं है। वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट ज़रूर कीजिए। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में या फिर मुझे मेल कर सकते हैं इस मेल आईडी पर contact at the rate Numispage dot in. दोस्तों लगभग एक डेढ़ साल हो गया है मैं अपने न्यूमिस पेज चैनल में वीडियो बना रहा हूं। आप इतने दिन से मेरे साथ जुड़े हुए हैं। बहुत ही जल्द मैं एक गिव अवे लाऊंगा, बस, अ, जो ट्वेंटी थाउजेंड सब्सक्राइबर हो जाए, बीस हज़ार सब्सक्राइबर हो जाए तो एक बहुत ही बढ़िया गिव अवे मैं लाऊंगा, ये मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं। तो दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर, तब तक के लिए जय हिंद।